Parihar ji, Aman Chargotra ji, Arun Jamwal ji, they all are the fire and emergency aspirants. मैं सीधा और सीधा गवर्नमेंट से पूछना चाहूँगा कि हम बच, हमारे बच्चों के साथ इनजस्टिस, बेइंसाफ़ी क्यों हो रही है? जो धांधली हुई इसमें सरकार ने एक कमेटी बनाई थी जिसकी रिपोर्ट, इंक्वायरी रिपोर्ट एक महीने के अंदर देनी थी। आज उसको दो साल होने जा रहे हैं, लेकिन उसकी रिपोर्ट का कोई अता पता नहीं है। That is why मैं कहना चाहूंगा कि हमारे बच्चों के साथ बेइंसाफी हो रही है, इनजस्टिस हो रहा है और ये कब तक चलता रहेगा? हर कोई जानता है कि फायर एंड इमरजेंसी एग्जाम के बाद धांधली हुई है, काफ़ी अच्छी खासी धांधली हुई है। काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट के बाद सरकार ने एक कमेटी बनाई, तीन लोगों की कमेटी बनाई और कहा गया था कि एक महीने के अंदर इस कमेटी की रिपोर्ट आएगी, लेकिन कोई अता पता नहीं। ये बताता है कि कहीं ना कहीं दाल में काला है, इन बच्चों के साथ बेइंसाफी हो रही है। तो हम, मैं आपके जरिए, मीडिया के जरिए कहना चाहूंगा हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से कि कृपया इन बच्चों को जस्टिस दिया जाए। बहुत हो गया, अगर आप जस्टिस नहीं दे रहे हैं इसका मतलब आपके ऊपर सवाल उठ रहे हैं। तो मैं ज्यादा ना बोलते हुए मैं चाहता हूं हमारे साथ अमन जी हैं, एस्पिरेंट है, ये ज्यादा डिटेल में बात करें।
नमस्कार, मैं Anil Parihar, fire and emergency aspirant. आप सभी मीडिया कर्मियों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप आए और हमारी जो वक्तन फ़वक्तन आपने हमेशा एक सेकुलर माइंड के साथ हमारा साथ दिया है। चाहे आप 2019 की बात करें, 20 की बात करें, चाहे पाँच साल से आपने फर्दन फर्दन कुर्बानियाँ दी हैं स्कैम के खिलाफ और हमारे लिए खासकर कोविड में दी, कोविड के बाद भी दी। हमने जब जब प्रोटेस्ट किया और आप लोगों ने भरपूर साथ दिया। मैं आपका सबसे पहले बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ, thank करता हूँ कि जहाँ पर इतनी मुश्किलात के बावजूद आप सच दिखा रहे हो, ये बहुत बड़ी बात है। और जो हमारा मकसद आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का था कि हमारे सर ने आज के साथ बड़ा सौभाग्य है कि सर ने हमें बुलाया और हमारे साथ उन्होंने स्टेज शेयर किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो आज हमारा जो मकसद है ये है कि जो फायर एंड इमरजेंसी स्कैम हुआ था 2020 में, जिसको नाम दिया था मदर ऑफ ऑल स्कैम, जो इतना बड़ा स्कैम था, इसमें नेपोटिज्म था, इसमें फेवरेटिज्म था, इसमें करप्शन था, इसमें बैकडोर एंट्रीज थी। तो हमारे एलजी साहब जो है ये जो कहते हैं कि मुझे एक सबूत दे दो, मैं लिस्ट स्क्रैप करूँगा, हमने इनको सबूत नहीं, हमने ज़िंदा सबूत दिए थे। गजनफर नबी एक लड़का था, श्रीनगर था, जिसने खुद मीडिया पे आके बोला था कि यहाँ पर मैंने डल लेक में पेपर परचेज किया, इतने का किया, इतने का दिया, पूरा हमने डिटेल दी, डल लेक के बोर्ड के फोटो दिखाए, हमने बैंक ट्रांजेक्शन दिखाई, हमने एफिडेविट दिखाए, हमने नेपोटिज्म दिखाया, हमने खानदानवाद दिखाया, परिवारवाद दिखाया, एक एक फैमिली से पाँच पाँच लोग, एक फैमिली से चार लोग, हमने ब्लड रिलेशन दिखाया। इतने करने के बावजूद एलजी साहब ने एक साल के बाद एक कमेटी बनाई, आर के गोयल साहब के नेतृत्व में एक कमेटी बनाई, जिसके मेंबर लास्ट सेक्रेटरी और जेडी का ऑफिसर था, जिसको एक महीने का टाइम दिया गया था। लेकिन अनफॉर्चुनेट बदनसीबी की बात यह है कि आज दो साल पूरे होने के बाद भी कमेटी का कोई अता पता नहीं है, कमेटी ने रिपोर्ट बनाई भी है या दी है, ये कोई पता नहीं है। आपको पता होगा कि राजकुमार गोयल साहब की इधर से ट्रांसफ़र भी हो चुकी है, लेकिन कमेटी ने अपना रिपोर्ट बिल्कुल सबमिट नहीं किया। बड़े अफसोस से यह कहना पड़ता है कि एक लेफ्टिनेंट गवर्नर या सरकार एसिड होती है किसी स्टेट का, लेकिन ये पहली बार जम्मू कश्मीर में हो रहा है कि हमारा एलजी साहब हमारी लाइबिलिटीज़ है। जम्मू कश्मीर के लिए एलजी साहब लाइबिलिटीज़ है, एसिड नहीं है। मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ कि एक एलजी साहब को जब दो बार तीन बार हम मिले, हमने उनको बताया, हमने उनको फाइल दी, पूरी प्रूफ दिए, तथ्य दिए कि ये यहाँ यहाँ पर चीज़ चोरी हुआ, यहाँ यहाँ बैकडोर एंट्रीज हुई है, यहाँ पर पैसा चला है, उन्होंने माना, लेकिन उसके बाद किसको शेल्टर किया जा रहा है, किसको बचाया जा रहा है, आज तक पता नहीं चला। और हमारे बार बार मीडिया में आना या प्रोटेस्ट करना, हमें डिटेन किया जाता है। आप सबने तो कवरेज किया होगा, हमें पक्के डंगे थाने में बड़ी देर डिटेन किया, हमें नौआबाद थाने में डिटेन किया गया, हमें पंचतीर्थी थाने में डिटेन किया। तो हम ये कहना चाहते हैं कि ये जो हिटलर शाही है ये ख़त्म की जाए। मैं कहना चाहता हूँ एलजी साहब से कि झूठ बोलने की भी एक हद होती है, आप झूठ मत बोलिए, आप लोगों के साथ सच सच बताइए। आप एक लेफ्टिनेंट हैं, आप इलेक्टेड हैं, सिलेक्टेड सिलेक्टेड है, इलेक्टेड नहीं है। आपको यहाँ पर भेजा गया है तो आप सिलेक्टेड हैं, आप इलेक्टेड होते तो हमें अपने आप पे दुख होता कि हमने आपको चुना है, लेकिन हमें दुख उन पे है जिनको जिन्होंने आपको भेजा है सिलेक्टेड बना के। और हमें बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि आप लाइबिलिटीज़ है जम्मू कश्मीर के लिए, ना न कि एसिड। और हम ये आपके ये बताना चाहते हैं कि आने वाले टाइम में अगर हमारी मांगों को, हमारे जो प्रोटेस्ट है अगर उसको नहीं माना गया, हमारे अगर फाइनल रिपोर्ट सबमिट नहीं हुएगी तो आने वाले टाइम में हम दोबारा सड़कों में आएंगे और प्रोटेस्ट करेंगे। हम और ये बताना चाहते हैं कि सर के माध्यम से कि आज सर का हम बहुत बहुत थैंकफुल कहते हैं कि सर ने हमेशा सच्चाई के साथ दिया है और हमेशा आप देखते हैं हम उनको काफ़ी देर से फॉलो भी करते हैं, हमेशा इन्होंने इनजस्टिस के खिलाफ बोला है, जुल्म के खिलाफ खिलाफ बोला है और हम आगे भी दुआ करेंगे ये इसी तरह बोलते रहें और जम्मू कश्मीर के यूथ का एक रीढ़ की हड्डी बने।